जैशा कि आप सभी लोग जानते हैं जवशे विराशत की रड़ाई भारत में शुरू हुई पूरे देश भारत के बौद अमेट करबादी सामाजिक लोग अपने हकों की रक्षा के लिए आगे आए और उन्होंने धर्णा प्रदर्शन के माध्यम से भूंकरताल के माध्यम स ग्यापन देने के माध्यम से शंगर्ष किया हम लोग इतना ही नहीं रूखे हम लोग भारतिय शंविदान का जो तीसरा संभ है न्यायपालिका उसके तहत हम लोग हाई कोट गए हाई कोट में हमें डिस्मिस कर दिया गया खारिश कर दिया गया आज की वो तिति है आज ये सारी याशिकां आज सुनवाई पर लगी थी, आज सुप्रीम कोट में हम लोग पहुँचे और सुप्रीम कोट में हमें सुना और सुनने के बाद सभी याशिका करताओं को बहुर लताडा कहा कि जब जज्जमेंट सुप्रीम कोट कर चुका है तो उसी मसले पर आप बिदेशी फंडिंग हो रही है मुझे आसा ही नहीं बलिक पूरा विस्वास है कि यह लोग भी बिदेशी फंडिंग जुटा रहे हैं इसलिए बार-बार याश्काएं कर रहे हैं हमारे दोनों याश्का करताओं को बहुत फटकारा और बहुत उनको बुरा-बला कहा सुप्रीम कोट यहीं तक नहीं रुका सुप्रीम कोट ने हम लोगों के खिलाफ एक-एक लाख रुपे का जुर्माना लगाया और सी बी आई जाच कराने की मांग की पता किया जाए कि लोगों को बिदेशी पंड कितना मिला है विचार करिए भारत के लोगों, भारत के समताबादी, मानपताबादी, बुद्धबादी, अमिटकरबादी विचार करिए कि भारतिय संविधान का तीसरा इस्तंब होता है नियाए पालिका और नियाय पालिका एविडेंस नहीं देख रहा है, अब सेस नहीं देख रहा है, कारवन रेटिंग नहीं करा रहा है, हिस्ट्री का कोई ग्यान नहीं उसे, शाहिती नहीं पड़ रहा है, और मनमाने तरीके से हम लोगों के हकों को, हमारे अधिकारों को, हमारे मान समान को कु मुझे अब हाइपोड पर विषवास नहीं रहा है मैं भारत के बोधन से मानवताबादी लोगों से विज्ञानग बादी हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट में हम बौदों की कोई नहीं सुनी एक भी नहीं मानी हम लोग बहुत आहत हैं अब हम लोग निरास नहीं होंगे हम लोग हमत नहीं खोएंगे हम लोग अपनी आसा नहीं खोएंगे हम समिदान के दाइरे में इसका बिरोद करते रहेंगे जब भी लोगों के प्रती बहुत-बहुत मंगल कामना है प्रेशित करता हूं बहुत-बहुत शुक्त गुजार हूं कि आप लोग हमारे आभान पर हमारे साथ लगे रहते हैं आज बहुत पुरी ख़वर है कि आज सुप्रीम कोट में जुर्माना लगाया है कि आपकी हिम्मत कैसे हिम्मत नहीं हा रहेंगे और हम अपने अधिकारों के लिए अपनी विरासत के लिए संगर्श करते रहेंगे बहुत बुरी तरह से देश भारत के अलप शंक्यक चातोर बड़ विवस्था को मानने वाले माद दे रहे हैं हरा रहे हैं चुकि वो इस शमय ऐसे स्थान पर बै बैठख करके ये नेड़े लिया है कि भारत के बाहर जितने भी ऐसे देश हैं जिने लोक तंत्र पर भरोशा है जिने बुद्ध की विशारदारा पर भरोशा है याद रखना दुनिया के बौधों के लिए तीर्थिस्थान पूरा भारत होता है दुनिया में जितने भी बौध रहते हैं जब भी उनका मन सुकून चाहता है तो वो बौध गया आजाते हैं शारनात आजाते हैं लुम्बनी आजाते हैं श्रावस्ती आजाते हैं की टेम को थुरूद दूताबास हम अंतराश्टी लेबिल पर ले जाए हम लोगों का ग्यापन तयार हो गया है अभी चुकि दूताबास में जाने की अनुमती नहीं मिल पा रही दिल्ली में जितनी भी embassy's बनी है उन सभी embassy's में मैं ग्यापन दूँगा और उस ग्यापन में ये दिखाने का दर्शाने का प्रियास करूँगा कि भारत के बौद्धों के साथ कितना नयाय हो रहा है उनकी जमीने हट्पी जा रही है उनकी संपत्तियों पर कबजा किया जा रहा है उनकी च्छाती पर मंदर बनाय जा रहे हैं ये सारे ग्यापन तयार कर लिए गए हैं साकेत मुक्ति अंदोलन की तरफ से और जैसे ही हमें embassy में जाने का राजदूर से मिलने का मौका मिल जाएगा हम 20 लोगों की टीम जिसमें 15 बहुत विक्षू होंगे और पांच हमारे वरिष्ट वपासक लोग होंगे 20 लोगों की टीम embassy रायदूर से मिलेगी और रायदूर के माध्यम से हम अंतर राश्टी लेविल पर अपनी बात पहुचाएंगे अंतर राश्टी दवाव बनाएंगे आश्टेलिया जर्मनी फ्रांस जापान कोरिया थाइलेंड स्री लंका जब भारश्य निवेदन करेगा बिनती करेगा कि आपके देश में लोगतंत्र है और लोगतंत्र में देश भारत में बहुत भी रहते हैं बुद्ध को चाहर हो रहा है उस पर आप क्या करेंगे तो इस सरकार को मेरी बात सुननी पड़ेगी माननी पड़ेगी आप सबी लोग हमारा साथ हैं हम लोगों ने मंत्रणा कर ली है और हम लोग अंतराश्टिय दवाव बनाने के लिए बेसी के पाथ पहुंच रहे हैं जैसे ही कोरोना काल कम होगा वैसे ही हमारे टीम अंबेसी निकलेगी और अंतराश्टिय दवाव भारत सरकार पर पड़ेगा और भारत सरकार पौद्रों की बास सुनेगी बहुत-बहुत मंगल काम नाएं बहुत-बहुत शादुबाद नमो बुद्धाय जै भीम जै शंबिधान जै कर पर पारत